अगर आपका Vlog channel search में नहीं आ रहा है तो फ्रेंड्स आप कैसे ला सकते हैं, आज वही हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। फ्रेंड्स हम आपको दो सेटिंग बताने वाले हैं और वो दो सेटिंग आप कर लेते हैं तो आपका Vlog channel search में आने लगेगा। तो फ्रेंड्स इस सेटिंग को अगर आप कर लेते हैं तो आपको तुरंत रिस्पॉन्स मिलेगा और आप सर्च करके खुद देखेंगे तो आपका चैनल फर्स्ट में टॉप में दिखने लगेगा। ठीक है, तो कैसे आएगा चलिए हम आपको बताते हैं। बताने से पहले फ्रेंड्स आपको एक बात और बता दूं यहाँ पे कि इस वीडियो को आप स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि जो भी सेटिंग बताने वाला हूँ अगर आधा अधूरा करेंगे तो कहेंगे कि भाई की वीडियो बिल्कुल बेकार है और आपका चैनल सर्च में नहीं आएगा। ठीक है, और जैसे कि मैं जो प्रोसेस करने वाला हूँ उस तरीके से करेंगे, जो प्रोसेस करके दिखाऊंगा उस उस तरीके से आप करते हैं तो आपका चैनल हंड्रेड परसेंट सर्च में आने लगेगा। तो चलिए बिना समय गए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ जाना है। यहाँ पे साइड में देख सकते हैं मैं स्क्रीन पे आ चुका हूँ। यहाँ पे आने के बाद से फ्रेंड्स आपको सिंपल अपने फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और उसमें अपने यूट्यूब चैनल को ओपन कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में यूट्यूब चैनल को ओपन कर लेता हूँ। ऊपर अगर नहीं दिखता है इस तरीके का, देखिए यहाँ पे डैशबोर्ड हमारा ओपन होगा कुछ इस तरीके का। अगर आपके में ऐसा नहीं दिख रहा है तो आपको सिंपली यहाँ पे जो ऊपर टॉप में दिख रहा है सर्च बॉक्स, यहाँ पे आपको टाइप करना है YouTube sorry studio dot YouTube dot com. बस यही आप टाइप करेंगे तो आपका चैनल यहाँ पे ओपन हो जाएगा, इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपको नीचे की तरफ दो ऑप्शन दिखेगा, देख सकते हैं कॉर्नर पे इस साइड में एक सेटिंग का है, इस वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, अब जैसे ही सेटिंग पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके का एक विंडो ओपन होगा। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको सिंपल क्लिक करना है। देखिए ऊपर लिखा हुआ है चैनल, इस पे दूसरे नंबर पे जनरल लिखा हुआ है, उसके बाद से चैनल लिखा हुआ है, चैनल पे क्लिक करना है। अब चैनल पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे बेसिक इन्फो में ऑटोमेटिक मतलब ये रहता है। ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे कीवर्ड्स लिखा रहता है। अगर आपके में कुछ इस तरीके का लिखा हुआ नहीं है तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको लिखना होगा। अब क्या लिखना होगा वो हम आपको बता देते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिख रखा है, जो भी लिखना होता है मैंने यहाँ पे लिख दिया है। अब क्या लिखना है वो हम आपको यहाँ पे समझा देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे वही चीज़ लिखना है जिस चीज़ का आप वीडियो बनाते हैं। जैसे कि आपका चैनल है ब्लॉग का, तो आप ब्लॉग से रिलेटेड आप इसमें लिखेंगे। अब क्या लिखेंगे, आपका चैनल नाम भी ब्लॉग का है तो आप अपने चैनल का नाम भी ब्लॉग लिखे। जैसे कि यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, मेरे चैनल का नाम है कृष्णा एम ब्लॉग, तो मैंने अपने चैनल का नाम लिखा है। आपका चैनल का नाम कोई भी हो सकता है, नहीं कि ब्लॉग लिखा होगा तभी ब्लॉग इसमें आएगा, उससे कोई मतलब नहीं। कुछ भी नाम लिखे हैं वो Vlog channel बना रखे हैं, कुछ भी नाम देखे तो वो नाम आपको सिर्फ लिखना है, चैनल नाम लिख देना है। तो यहाँ पे मैंने अपना चैनल नेम फर्स्ट में लिखा है कृष्णा एम ब्लॉग्स, उसके बाद दूसरे नंबर पे कृष्णा एम ब्लॉग्स बिना स्पेस के लिखे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे हमारा चैनल जो है ब्लॉग से रिलेटेड है, ब्लॉग से रिलेटेड है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हूँ फैमिली ब्लॉग, ब्लॉग, यहाँ पे देख सकते हैं blogs of Rishabh, Saurabh Joshi blogs. तो हमने इस तरीके का कीवर्ड्स जो होता है फ्रेंड्स हमने इसमें डाल रखा है। क्यों डाल रखा है, जैसे कि किसी भी ब्लॉगर्स को कोई सर्च करेंगे, जैसे सौरभ जोशी ब्लॉग्स को सर्च करेंगे तो हमारा भी वीडियो, हमारा भी चैनल उस सर्च लिस्ट में आएगा। टॉप में नहीं आएगा, सेकंड पे नहीं आएगा, थर्ड में मतलब नहीं है दिखेगा। मान लीजिए वो बड़े ब्लॉगर है तो उनका तो वीडियो पहले दिखेगा, अगर हमारा नहीं दिखता है उनके टॉप में वीडियो तो हमारा नीचे दिखेगा, ठीक है। यानी सर्च लिस्ट में आना शुरू हो जाएगा। जब उनके वीडियो को कोई सर्च करके देखेगा तो हमारे वीडियो उनके नीचे दिखने लगता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे एक कीवर्ड है फ्रेंड्स डालना होता है, और इसको डालने से यह फ़ायदा हो जाता है कि जैसे कोई मान लीजिए आपके चैनल को यूट्यूब यूट्यूब पे जाता है और वहाँ पे कोई टाइप करता है ब्लॉग्स, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ब्लॉग लिखा है, ब्लॉग्स लिखा है, vlog channel लिखा है, Vlog video लिखा है, बहुत सारा कीवर्ड उसमें डाल लिखे हैं। जैसे कि लोग यूट्यूब पे जो जो डाल के सर्च करते रहते हैं Vlog video देखने के लिए, तो वो शब्द हम इस पर लिख रखें ताकि हमारा चैनल उस कीवर्ड पे सर्च में आए, ठीक है। तो आप ये समझ सकते हैं। आपको अपना चैनल का नाम भी लिख लेना है। मान लीजिए बहुत से लोग अगर आप पॉपुलर हो जाते हैं या पॉपुलर नहीं हुए हैं तो आपके चैनल के नाम से आप किसी को बताते हैं कि आप मेरे चैनल को कृष्णा एम ब्लॉग नाम से सर्च करेंगे यूट्यूब पर तो आपको टॉप में दिख जाएगा और आप वहां से हमारी वीडियो को देख पाएंगे। तो ऐसे आपके चैनल का नाम से लोग भी डाल के सर्च करते रहते हैं, तो आपको अपने चैनल का नाम भी इसमें डाल देना है, ठीक है फ्रेंड। और ब्लॉग से रिलेटेड जो भी कीवर्ड्स होता है जिसको लोग डाल के Vlog video देखने के लिए सर्च करते हैं वो कीवर्ड इसमें डालना होता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं blog video, family blog, daily blog, travel blog, Aditya blog, जो भी पॉपुलर ब्लॉगर है उनका भी नाम हम यूज कर सकते हैं यहाँ पे। तो ये पहला सेटिंग है जो आपको कर लेनी है। अब फ्रेंड दूसरा सेटिंग क्या है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है अपलोड डिफ़ॉल्ट, इस पर क्लिक करेंगे तीसरे नंबर पे। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको नीचे लिखा हुआ है टैग। अब टैग में क्या लिखना है, यहाँ पे टैग में आपको फ्रेंड्स वही लिखना है, जैसे कि अपना चैनल नाम लिख दे, जो कीवर्ड आप हमेशा यूज करना चाहते हैं। यानी आप वीडियो अपलोड करते समय टैग लिखेंगे ही, डिस्क्रिप्शन लिखेंगे, हैशटैग लिखेंगे, तो यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिख लीजिए और कुछ मेन मेन जो ब्लॉग का कीवर्ड होता है वो लिख लीजिए। जैसे कि अपने चैनल का नाम कृष्णा एम ब्लॉग्स लिख लीजिए, फिर आप लिख लीजिए ब्लॉग, Vlog video, इस तरीके का कुछ कीवर्ड लिख लीजिए जिसको हमेशा डाल के लोग सर्च करते रहते हैं। तो यहाँ पे दूसरा सेटिंग कर लेना है। और इसी में फ्रेंड्स आपको यहाँ पे जो डिस्क्रिप्शन दिखता है, डिस्क्रिप्शन में आपको ब्लॉग से रिलेटेड चार पाँच जो है हैशटैग लिख लेना है, ठीक है। दूसरे सेटिंग में ही ये दोनों काम कर लेना है, ठीक है। अब एक कर लेने से क्या होगा फ्रेंड्स, जैसे कि आपका चैनल अगर मान लीजिए कोई आपके चैनल का नाम डाल के सर्च कर रहा है तो नहीं आ रहा है सर्च में, तो किसी और का नाम आप डालें हैं तो उस नाम पे आपका चैनल सर्च में आ जाएगा। और जब आपका चैनल धीरे धीरे सर्च में आएगा तो आपके चैनल का जो नाम है उससे भी सर्च में आने लगे। अगर उससे नहीं आ रहा है तो आपका हैशटैग है, हैशटैग से भी लोग सर्च कर पाएंगे, ठीक है। तो हैशटैग का भी बड़ा कमाल का कार्य है फ्रेंड, तो आप इसको भी यूज कीजिएगा, ठीक है, और यहाँ पे लिख लीजिएगा, ठीक है। अब इसको करने के बाद से सिंपल आपको कुछ नहीं करना है, सेव पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी कर रखा है तो मैं यहाँ पे अब कुछ नहीं करने वाला हूँ, सिंपली बैक आ जाता हूँ कैंसिल करके। तो ये सेटिंग करने के बाद से फ्रेंड्स आपका जो vlog channel है सर्च में आने लगेगा। तो I hope कि ये वीडियो आप लोग को पसंद है। वीडियो पसंद है फ्रेंड तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।